आज के जमाने में कैल्शियम की कमीं के कारण अस्थी यानि बोन से रिलेटिड कई सारे डिजीस देखने को मिलता है Welcome to Dental and Ayurveda, a channel for basic dental and basic Ayurvedic sciences और आज हम देखेंगे अस्थी यानि बोन से रिलेटिड डिजीस, अस्थी एवं मजाकतवात Before proceeding, I would like to thank you all for your support Also, इस चैप्टे के Ready to Read Notes अविलेबल है हमारे Instagram पेज पेज जिसका लिंक गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Hello दोस्तों, Welcome back to our channel दोस्तों, आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है अस्थी एवं मजाकत बात यह है व्यादी, बात व्यादी और अस्थी मजगत बात के समाने लक्षान पहला है सक्टी शूल, इसका 8 है pain in thighs सक्टी का मतलब होता है thighs या पिजांगे और दोस्तों, वहाँ जब pain या शूल होता है, तो उसे हम बोलते हैं सक्टी शूल दूसरा है संधी शूल, इसका 10 है pain in joints तीसरा है age-tie शूल, मतलब कि boney pain मतलब कि bones में जब बेन होता है तो इसे बोलता है अस्टि शूल फूर्थ है तिवर पल शें मतलब कि severe weakness आ जाती है अस्टि और मजगत वात में फिफ्थ है अस्थियों में सौशीरिता होती है इसका मतलब modern में हम इससे osteoporosis से relate करते हैं जिसमें जो mineral density होती है बोन की वो कम होने रख जाती है Sixth है अनिद्रा मतलब की insomnia Seventh है अंग स्थब्दिता मतलब की stiffness in body जो पूरी body है उसमें जखड़ा हट आ जाती है उसे ही हम बोलते हैं अंग स्थब्दिता Eighth है पर्व भेद इसका अर्थ है pain in small joints पर्व का मतलब होता है small joints और भेद का मतलब होता है pain Nineth है मास्च है मतलब myopathy, muscles की बिमारी होने लग जाती है Tenth है शरीड में सतत वेदना मतलब की continuous body एक होने लगता है मतलब लगातार हमारी body में दर्द रहता है और दोस्तों 11th और लास्ट है मजजा शोष इसका अर्थ है depleted bone marrow मतलब की bone marrow में कमी आ जाना दोस्तों यह थे अस्ती एवं मजजगत बात के समाने लगशे हैं दोस्तों I hope you like this video and if you like this video then do hit the like button share with your friends, comment down below and do subscribe to our channel Thank you so much for watching guys Thank you for watching Do like, share and subscribe and comment box में हमें ये बताना मत भूलेगा कि कौन से chapters में आपको हमारी help चाहिए